हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Gk Track यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Indian Currency से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, तो इसलिए आप वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, आरबीआई ने कितने रुपए के नोटों को 30 सितंबर 2023 के बाद चलन से बाहर करने की घोषणा की है? तो राइट आंसर ए होगा 2000 रुपये के नोटों को। तो देखिए 19 मई 2023 को आरबीआई के द्वारा यह घोषणा की गई है कि जो 2000 रुपये के नोट अभी तक चल रहे थे तो ये 30 सितंबर 2023 के बाद चलन से बाहर हो जाएंगे, यानी कि 30 सितंबर 2023 के बाद 2000 रुपये का नोट नहीं चलेगा। ये जो यहाँ पर डेट दी गई है 30 सितंबर 2023 की, तो अगर आपके पास 2000 रुपये के नोट हैं तो आप 30 सितंबर तक इन्हें बैंकों में जमा करा सकते हैं या इन्हें एक्सचेंज कर सकते हैं। तो 30 सितंबर 2023 के बाद 2000 रुपये के नोट को चलन से बाहर करने की घोषणा की गई है। क्वेश्चन नंबर दो है, 2000 रुपये का नया नोट चलन में कब आया था? देखिए बात करें ये जो 2000 रुपये का नोट है ये कब शुरू हुआ था, एक चलन में कब आया था? तो राइट आंसर सी होगा 2016 में। देखिए आप सभी जानते हैं जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 8 नवंबर 2016 को भारत में नोटबंदी की थी, उस समय 500 और 1000 रुपये का नोटों का विमुद्रीकरण किया गया था। तो उसके बाद से ये 2000 रुपये का नया नोट जारी किया गया था। तो 2000 रुपये का नया नोट ये शुरू हुआ था 2016 में। अगला क्वेश्चन है, 2000 रुपये के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी आकृति छपी हुई है? तो देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो ये जो 2000 रुपये का नोट है इसके पीछे की ओर आकृति छपी है मंगलयान की। तो राइट आंसर डी होगा। 2000 रुपये के नोट के पीछे क्या छपा है? मंगलयान। देखिए बात करें 2000 रुपये के नोट के आकार की, तो इसका आकार क्या है? तो चौड़ाई 166 मिलीमीटर है और ऊंचाई है 66 मिलीमीटर। क्वेश्चन नंबर चार है, 500 रुपये के नए नोट पर पीछे की ओर किसकी आकृति बनी हुई है? अब देखिए 500 रुपये के नोट की बात करें तो 500 रुपये के नोट के पीछे आकृति छपी है लाल किले की। तो राइट आंसर ए होगा। 500 रुपये के नोट के पीछे क्या छपा है? लाल किला। और 500 रुपये के नोट का आकार है, इसकी चौड़ाई 150 मिलीमीटर है और ऊंचाई 66 मिलीमीटर है। अगला क्वेश्चन है, 200 रुपये के नए नोट पर पीछे की ओर किसकी तस्वीर छपी है? तो देखिए 200 रुपये के नोट की बात करें तो बताइए इसके पीछे किसकी आकृति छपी हुई है 200 रुपये के नए नोट पर? तो राइट आंसर ए होगा सांची का स्तूप। तो देखिए जो सांची का स्तूप है जो कि मध्य प्रदेश के रायसेन ज़िले में है, तो ये 200 रुपये के नोट के पीछे छपा है। 200 रुपये के नोट के आकार की बात करें तो इसकी चौड़ाई 146 मिलीमीटर है और ऊंचाई है 66 मिलीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 100 रुपये के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी आकृति छपी हुई है?
तो राइट आंसर ऑप्शन सी होगा रानी की बाब। तो जो सौ रुपये का नया नोट है इसके पीछे की ओर रानी की बाब की आकृति छपी हुई है। देखिए ये जो रानी की बाब है ये गुजरात राज्य के पाटन ज़िले में स्थित एक प्रसिद्ध बावड़ी यानी कि एक सीढ़ीदार कुआं है जो कि सौ रुपये के नोट के पीछे छपा हुआ है। तो सौ रुपये के नोट के पीछे क्या है? रानी की बाब। और सौ रुपये के नए नोट का आकार है 142 मिलीमीटर इसकी चौड़ाई है और ऊंचाई है छियासठ मिलीमीटर। क्वेश्चन नंबर सात है, पचास रुपये के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी आकृति छपी है? तो जो पचास रुपये का नया नोट है इसके पीछे की ओर छपे हैं हम्पी के रथ। तो राइट आंसर सी होगा। इसके आकार की बात करें तो पचास रुपये के नए नोट की चौड़ाई 135 मिलीमीटर है और ऊंचाई है छियासठ मिलीमीटर। क्वेश्चन नंबर आठ है, बीस रुपये के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी तस्वीर छपी है? तो बीस रुपये का जो नया नोट है इसके पीछे की ओर छपी हैं एलोरा की गुफाएँ। तो राइट आंसर बी होगा। देखिए आप सभी जानते हैं एलोरा की गुफाएँ कहाँ पर हैं, तो ये महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद में स्थित हैं। तो बीस रुपये के नए नोट के पीछे हैं एलोरा की गुफाएँ। और इसके आकार की बात करें तो बीस रुपये के नए नोट का आकार, इसकी चौड़ाई एक सौ उनतीस मिलीमीटर है और ऊंचाई है तिरसठ मिलीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस रुपये के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी तस्वीर छपी है? तो बताइए दस रुपये के नोट के पीछे किसकी तस्वीर छपी है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा कोणार्क सूर्य मंदिर की। तो जो ओडिशा राज्य में कोणार्क सूर्य मंदिर है तो ये दस रुपये के नोट के पीछे छपा है। दस रुपये के नए नोट की आकार की बात करें तो इसकी चौड़ाई 123 मिलीमीटर है और ऊंचाई है तिरसठ मिलीमीटर। क्वेश्चन नंबर दस है, भारतीय करेंसी नोट पर कितनी भाषाएँ होती हैं? तो राइट आंसर भी होगा सत्रह भाषाएँ। तो देखिए जो भारतीय करेंसी नोट होता है तो आपने देखा होगा बीच में जो भाषाएँ लिखी होती हैं कई सारी, तो वहाँ पर पंद्रह भाषाएँ होती हैं और जो पूरे नोट पर टोटल लगाकर जो भाषाएँ लिखी होती है इंग्लिश और हिंदी को, तो वो टोटल सत्रह भाषाएँ होती हैं। बीच में जो लिखी होती है पंद्रह भाषाएँ होती हैं और इंग्लिश और हिंदी को लगाकर टोटल सत्रह भाषाएँ लिखी होती हैं। तो याद रखना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारतीय मुद्रा के लिए प्रतीक चिन्ह कब चुना गया था? तो देखिए भारतीय मुद्रा के लिए ये जो प्रतीक चिन्ह है तो ये चुना गया था 2010 में। तो राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारतीय मुद्रा के लिए प्रतीक चिन्ह का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो भारतीय मुद्रा का ये जो प्रतीक चिन्ह है जो 2010 में चुना गया था, तो इसका डिजाइन तैयार किया था डी उदय कुमार ने। तो राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? तो देखिए काफ़ी आसान क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। तो भारत में मुद्रा आपूर्ति नियंत्रित की जाती है आरबीआई के द्वारा, यानी कि भारत रिजर्व बैंक के द्वारा। तो राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कागजी नोट मुद्रा जारी करने का पूर्ण अधिकार किसके पास है? तो देखिए, भारत में जो कागजी नोट होते हैं तो इसको जारी करने का जो पूर्ण अधिकार है ये भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के पास है। तो राइट आंसर बी होगा। अगला क्वेश्चन है, एक रुपये के नोट को कौन जारी करता है? तो देखिए, जो एक रुपये का नोट होता है तो ये जारी किया जाता है वित्त मंत्रालय के द्वारा। तो राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, एक रुपये के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो देखिए, एक रुपये के नोट पर हस्ताक्षर होते हैं वित्त सचिव के। तो राइट आंसर बी होगा। जबकि जो अलग कागजी नोट होता है दूसरा एक रुपये से अलग, तो उस पर हस्ताक्षर होते हैं आरबीआई गवर्नर के, जबकि एक रुपये के नोट पर हस्ताक्षर होते हैं वित्त सचिव के। अगला क्वेश्चन है, भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन अधिकृत है? तो भारत में कागजी नोट जारी किए जाते हैं आरबीआई के द्वारा, जबकि जो सिक्के जारी किए जाते हैं तो ये वित्त मंत्रालय के द्वारा जारी किए जाते हैं। तो राइट आंसर ए होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो देखिए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार पूछा गया है। तो भारत में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है? तो बताइए भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो राइट आंसर डी होगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई। आरबीआई भारत का केंद्रीय बैंक है। क्वेश्चन नंबर बीस है, स्वतंत्र भारत में पहली बार नोटबंदी कब की गई थी? तो राइट आंसर ऑप्शन सी होगा 1978 में। तो देखिए, भारत में पहली बार नोटबंदी अंग्रेजों के शासनकाल के दौरान की गई थी, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं स्वतंत्र भारत की। तो स्वतंत्र भारत में पहली बार नोटबंदी यानी कि विमुद्रीकरण किया गया था 1978 में। तो देखिए, उस समय जनता पार्टी के नेतृत्व में मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री थे, तो उनकी सरकार ने 16 जनवरी 1978 को भारत में पहली बार नोटबंदी की थी। उस समय एक हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये और दस हज़ार रुपये के नोटों को बंद करने की घोषणा की गई थी। उसके बाद देखिए, 8 नवंबर 2016 को दूसरी बार नोटबंदी की थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। इन्होंने 500 और 1000 रुपये के नोटों का विमुद्रीकरण किया था। तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो राइट आंसर ए होगा 1935 में। तो देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई थी और इसके बाद 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो अगर आपसे पूछा जाए आरबीआई की स्थापना तो 1 अप्रैल 1935 और पूछा जाए कि आरबीआई बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था तो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। तो दोनों डेट महत्वपूर्ण है, जरूर याद रखनी है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 22 है, भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर कौन थे?
तो आरबीआई के प्रथम गवर्नर बने थे सर ओसबोर्न ए स्मिथ, ये ब्रिटिश थे, तो ये भारतीय रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर बने थे। तो राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? अब देखिए बात करें कि आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन बने थे, तो राइट आंसर सी होगा सी डी देशमुख। इनका पूरा नाम है चिंतामन द्वारकानाथ देशमुख। तो सी डी देशमुख ये आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर बने थे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब चलिए आज का प्रश्न देखते हैं, जिसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो यहाँ पर आपके लिए प्रश्न है, आईसीसी पुरुष वनडे क्रिकेट वर्ल्ड कप 2027 का आयोजन कहाँ होगा? तो इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। इससे पहले मैंने इसका पूरा वीडियो बना दिया था, अगर आपको देखना है तो आपको इस वीडियो के लास्ट में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप वहां से जाकर 2023 के सभी महत्वपूर्ण टॉपिक्स के वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।